Hello friend, welcome back to my channel सभी पल्स इंडिया लिमिटेड निवेशक साथियों का एक बार फिर से हमारे एस न्यूज़ चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि इस वक्त कोरोना वायरस का जो प्रकोप चल रहा है और उसमें कितने बड़े बड़े लॉकडाउन इस वक्त चल रहे हैं और ये निरंतर तीन महीने से एक ऐसा कोरोना वायरस का प्रकोप छाया हुआ है जिससे सभी जितने भी पल्स के निवेशक हैं, एक तो पहले से ही परेशान थे और अब कोविड नाइन्टीन ने इनको परेशान कर रखा है। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं उन गरीब निवेशकों की जिनका उनचास हज़ार सौ करोड़ रुपया P S L India limited जैसी बहुराष्ट्रीय कंपनी में लगा। और भारत की सेबी विभाग एक संस्था है, एक विभाग है, सरकारी विभाग है। भारत के आरबीआई विभाग का ये चौथा विभाग माना जाता है, जिसमें चिटफंड कंपनियों को लाइसेंस दिए जाते हैं और लाइसेंस देने के बाद जब कंपनियां बहुराष्ट्रीय कंपनियां बन जाती हैं तीस पैंतीस साल के बाद इन कंपनियों को अचानक बंद कर दिया जाता है और इनका करोड़ों रुपया गबन कर लिया जाता है और पाँच करोड़ पिचासी लाख निवेशकों के खून के आंसू रोने के लिए हिंदुस्तान में छोड़ दिया जाता है। तो दोस्तों, आज उन निवेशकों के हक के लिए ऐसे कठिन दौर में कोई कहीं से कहीं तक कोई फैसिलिटी नहीं दी जा रही, कोई पैसे देने की ऐसी सूचना नहीं दी जा रही जो निवेशकों के हितों में हो और निवेशकों के रोज़मर्रा के जो तिल तिल यहाँ पर मर रहे हैं उनके लिए किसी तरह की कोई भी नोटिफिकेशन से विभाग की तरफ से या आर एम लोढ़ा जी की तरफ से अभी तक कोई राहत नहीं दी गई। जबकि हम देख रहे हैं कि हिंदुस्तान के न जाने कितने ऐसी संस्थाएं हैं जिनके जिनके निवेशकों को पैसा दिया जा रहा है, उनकी मदद की जा रही है। सोसाइटियों को ही देख लो, सोसाइटियों को इस वक्त कितनी बड़ी मदद पहुंचाई जा रही है, लेकिन एक पल्स निवेशकों के लिए इस सरकार ने एक फूटी कौड़ी भी अभी तक नहीं दी। दोस्तों, ऐसी कठिन परिस्थिति में अगर पल्स निवेशकों का पैसा मिल जाता तो उनके जीवन यापन में कुछ सुधार आ जाता, लेकिन यहाँ पर इस वक्त कोविड नाइन्टीन के इस प्रकोप में पल्स निवेशकों को दोहरी मार पड़ रही है और उन्हें तिल तिल मरना पड़ रहा है। दोस्तों, ऐसी हालात रहे तो पल्स निवेशक धीरे धीरे सब खत्म होते चले जाएंगे और लोढ़ा कमेटी और पल्स कमेटी की जो इस वक्त मौज आ रही है वो यही है कि इन चिट फंड कंपनियों पर अपना शिकंजा कसकर इनका पैसा लूट मचाई किया गया है। एक सरकारी तंत्र के, सरकारी तंत्र को हथियार बनाकर न जाने कौन सा खेल ये सरकार निवेशकों के साथ खेल रही है। हमारा अनुरोध है इस भारत सरकार से कि वह इन पीड़ित निवेशकों की भलाई के लिए, इन निवेशकों के लिए कुछ सोचे और सेबी विभाग की जो इस वक्त हेल्पलाइन है उस पर किसी तरीके का कोई सही मैसेज नहीं दिए जा रहे, कोई सही जानकारी नहीं दी जा रही। सेबी विभाग की तरफ से जो पोर्टल शुरू किया गया है उसमें तीन चार साल से अभी तक ढाई हज़ार और पाँच हज़ार और सात हज़ार से नीचे तक के निवेशकों को पैसा दिया गया, जबकि इसमें पचास हज़ार और बीस लाख तक की एफडी और आरडी के खाते चल रहे हैं। उन निवेशकों के हालात इस वक्त बहुत ख़राब हालात हैं और ऐसे हालातों में उन बड़े निवेशकों का धैर्य जवाब दे चुका है, क्योंकि वह अपनी जीवन भर की कमाई इस पल्स इंडिया लिमिटेड में लगाए हुए थे और आज इन सब का पैसा लेकर सेबी विभाग बैठा हुआ है। हमारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से हमारी गुजारिश है कि पाँच करोड़ पचासी लाख निवेशकों के हितों में कुछ अच्छा करने की सोचें, इनको पैसा देने की सोचें। तो दोस्तों, हमारा आप लोगों को वीडियो बनाकर यही बताना था कि पल्स निवेशकों के सामने इस टाइम इस कोरोना वायरस की महामारी में कितनी यातनाएं, कितनी परेशानियां झेलनी पड़ रही हैं। एक एक पैसे को लेकर निवेशक मोहताज है और जहां पर पैसा होता है वहीं पर नज़र जाती है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। कुछ और आपके सुझाव हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें और ये जो वीडियो हमने बनाई है ख़ास तौर से इसलिए बनाई है ताकि।